हेलो एंड वेलकम तो मीडियालंस डॉट कॉम और दोस्तों स्वागत है आपका इस सिंथ बेसिक ट्रेनिंग सीरीज के अंदर जिसमें हम बात कर रहे हैं डिफरेट सिंथ के बारे में कैसे इनको यूज करते हैं आज हम बात करेंगे native instruments massive के उपर यह काफी popular plugin है कि इसको कैसे use करते हैं और इसमें क्या sound designing का process रहता है इसके उपर हम इस वीडियो में बात करेंगे तो चलिए start करते हैं जो massive है वो भी एक subtractive synthesizer है यानि इसमें भी हम जो different oscillator के help से sound produce करते हैं और उसको फिर हम filter और effect लगा सकते हैं और इसके लाव उन sound को जो हम modulate करवा सकते हैं तो कैसे ये काम करता है आखिर इसमें ये जो different area है आखिर इनका क्या काम है उनके अपन हम बात करेंगे तो इसमें आपके पास में तीन oscillator होते हैं जैसे oscillator 1 और फिर और 2 और 3 अब यहां पे आप देखें इनके सामने जैसे जहां पे आप देखेंगे आपको एक हलका सा sign color का सा dot दिखाई देगा इसको आप click करके on ये off कर सकते हैं तो अगर ये sign on है इसका मतलब ये part जो है वो on है और अगर ये इस तरह से off है तो ये off रहेगा तो इस तरह से हम इसे on ये off कर सकते हैं अभी हम new sound पे click करेंगे और by default ये sound आती है इसकी ठीक है अब यहां से हम इसमें different wave tables choose करते हैं अब ये wave tables आकर क्या है तो इसको समझाने के लिए मैं आपको जो है serum के अंदर बताऊंगा बट ऐससा मान के चलिए कि एक तरह से single wave ना होके इसमें एक wave की table होती है तो जैसे हम अभी serum से बात करते हैं तो यहां पे क्या आपको ए wave tables होती है for example यहां से मैं digital यह wave table लेता हूं तो आप देख सकते हैं simple wave है इस तरह से लेकर अगर मैं क्लिक करूं तो आप देखेंगे एक तरह से बहुत सारी wave है और मैं wave table position की मदद से बहुत सारी wave के अंदर cycle कर सकता हूं यानि मुझे जो wave चूज करनी होगी मैं यहां से select कर स आपके पास मैं यहां पर बहुत सारी wave tables होती है और उनकी जो position है कि कौन सी wave selected होगी वह आप यहां से wave table position से change कर सकते हैं for example मैं यहां से यह जैसे kangaroo यह जो भी प्रिसेट है यह चूज करता हूं wave table और अगर जैसे kanga इसकी wave table का अगर position change करता हूं तो आप देखेंगे sound change होती ह तो एक तरह से different waves होती है और उनकी position हम change करते है जैसे gentle speech तो यह wave table position है उसके बाद में आपके पास option है जैसे pitch को change करना और आप किसी भी parameter को double click करके reset कर सकते हैं आप चाहें तो semi tones में भी वह change कर सकते हैं ठीक है इस तरह से इसके बाद में आपके पास intensity है तो यह intensity से पहले में आपको amplitude बता दू amplitude मतलब एक तरह से इसकी volume ठीक है तो कितना यह volume जादा loud होगी फिर हमारे पास में intensity है यह intensity हमारे पास में जो wave है उसको wrapping technique होती है में spectrum band plus band mind mess and format तो यह एक तरह से जो single wave है उसको wrap करते हैं मैं आपको फिर से यह जो है serum में दिखाता हूँ कि यहां पर समझना आसान है तो इसके लिए जैसे मैं एक simple acid wave चूज करता हूँ ठीक है यह इस तरह से अब यहां पर सेम आपके पास में option है जैसे band plus है तो इसको अगर मैं जैसे कम या ज्यादा करता हूँ आप देख सकते हैं यह एक तरह से इनको pass में लेके आता है इस तरह से और मैं तो यह आपका band plus है इस तरह से band minus तो अगर यहां से देखें तो आप ज्यादा असने से समझ सकते हैं जैसे ठीक है और इस तरह से आपका band plus minus है वो इधर तो plus में काम करेगा और अधर minus में काम करेगा तो अगर मैं play करूं इसे तो आप यहां पर देख सकते हैं wave में जो changes हो रहे हैं सेम आपके यहां पर massive में होता है आपके पास में जैसे band plus है और इस तरह से band minus plus तो इधर minus होगा इधर plus होगा और इस तरह से band minus और इसी तरह से आपके पास एक को style है format तो यह एक तरह से बहुत से extreme high pass की तरह काम कर रहा है तो इधर डिफरेंट आपके wave warping style है आप इनको चूस कर सकते हैं जो आप जिस तरह की sound के साथ जाना चाहते हूं सेम आपके पास 3 oscillator में control होते हैं उसके बाद में आपके पास यहाँ एक knob है जो की decide करती है कि किस filter में जाएगा तो massive में आपके पास में दो filter है filter 1 और filter 2 तो आप इसको sound कहां भेजनी है अगर आप इसको all the way up करते हैं तो यह filter 1 में जाएगा और all the way down करते हैं तो filter 2 में या फिर आदी filter 1 और filter 2 में बेजनी है तो वह में मैं आपको बताऊंगा उससे पहले मैं आपको दूसरी चीजे बता दूँ ठीक है अब यहाँ पर oscillator 1 है ऐसा ही टपका 2 है ठीक है और इस तरह सा आपका oscillator 3 है अब उसके पास में हमारे पास है modulation oscillator तो आप क्या है कि इस oscillator के different properties को to modulate करवा सकते हैं और वो modulate कैसे होगा कि कितना speed होगी rate आप इसकी pitch से define करते हैं और कितना जपाएदा होगा वाप इसकी रिंग modulator इस की बात करेंगे तो इसको सबसे पहले आपको on करना पड़ेगा और जैसे मैं pitch इसकी कम करता हूँ 64 और इसके बाद किसको modulate करवाना है तो ring mode अभी off है इसको मैं modulator 1 के लिए on करता हूँ तो इस तरह से 1 पर click करूँगा और फिर तो आप देख सकते हैं वह आवा जा रही है अब कितरा ज्यादा depth होगी वह हम यहां से सेट करते हैं और कितरा जल्दी-जल्दी होगा वह pitch से सेट करते हैं ठीक है इस तरह से फिर हमारे पास में phase का option है जैसे phase को अगर मुझे करवाना हूँ इसी तरह से आपका position है तो position एक तरह से wave table की जो position है वही है और यह same है जैसे इसका मेरा अगर off करूँ तो यह same काम हो रहता है यहां पर और इसके बाद में आपका है filter FM तो एक तरह से यह क्या है जैसे मैं इसको off करता हूँ फिर बताता हूँ filter मैं आपको बताऊंगा पर एक बार समझने के लिए जैसे low pass filter है तो वही आपका जैसे इसको में filter 1 में भेजता हूँ अब आपको इससे अगर modulate करवाना हो ठीक है तो वह हम यहां से कर सकते हैं modulate और इसके बाद में filter FM 1 ठीक है तो यह जो modulation है हम यहां से करवा सकते हैं तो यह आपका modulation oscillator होता है उसके बाद में आपके पास में जैसे आपने यह ठीक है उसके लेटर में different type wave क्रेट कर सकते हैं आप यहां पर noise भी create कर सकते हैं आपके पास में different type की noises है for example white noise, bright noise, brown noise जैसे white noise है तो सबसे पहले आपको इसका amplitude set करना पड़ेगा कितनी loud हो यह ठीक है उसके बाद इसका color इस तरह से आपके पास में different type चेक कर सकते हैं जैसे कई बार क्या है pure sound अच्छी नहीं होती तो आप इन में noise एड़ कर सकते हैं ठीक है और इसी तरह से तो यह different type के आपके अभी के लिए मैं इसे off कर देता हूँ और फिर आपके पास option होता है आपको इसे किस filter में बेजना है उसके बाद में हमारे पास यहाँ पर feedback तो यह आपको समझने के लिए मैं आपको routing बतानी होगी जैसे हम यहाँ पर जाये तो routing लिखा हुआ है यहाँ पर आपको दिखाता है कि कैसे massive में sound जो है process होती है जैसे oscillator यहाँ पर आपके different है यहाँ पर noise है उसके बाद यह आपकी यहाँ से जाती है filter one filter two में और यहाँ पर कैसे set करेंगे मैं आपको बताऊंगा उसकी बाद में वो जाती है आपकी applicator में फिर वहाँ से जाती है fx1, fx2, eq और फिर जाती है master में आप क्या कर सकتे हैं जहाँ बीआ आ देखें feedback जैसे यहाँ पर feedback लिखा हुआ यहाँ पर fp लिखा हुआ है आप किसी भी feedback को जैसे इसे click करके उसे on कर सकते हैं जैसे यहाँ पर इससे click करता है तो इन white colour का okay bagus यह on हो गया आप क्या कर सकते हैं, यहां से जो sound है feedback को वापिस भेज सकते हैं, depending on कहां पर click कर रखा है, वहां से sound को पीछे वापिस भेज देगा, और उससे आप different type के effects create कर सकते हैं, क्योंकि जो sound है वो process होके आगे जाती है, जैसे for example, यहां पर आयो sound process होके, और इसको मैंने feedback फिर से भेज दिया यहां पर, तो वो कैसे process होगी, तो आप यहां से amount इसका set कर सकते हैं, तो जैसे oscillator one on करूँ, आपको इसे on करना पड़ेगा, और आप इसकी position जो है change कर सकते हैं, for example, आपको यहां से करना हो, तो अभी तो हमने कोई filter या फिर effects वगर apply नहीं कर सके, तो आपको result लगबग same ही सुनाई देगा, बढ़ यह काफी अच्छा तरीका है, इस तरह से complicated sound create करने का, और अगर आपको पता है, आप क्या कर रहे हैं, तो आप इससे बहुत अच्छी sound create कर सकते हैं, same आपके पास में option आप filter one या filter two जो हम भी बेज सकते हैं, same आपके पास noise के लिए है, उसके बा आपके पास option है, जैसे low pass, high pass है, फिर all pass है, double notch, bend pass, bend reject type से scream, तो depending on कि आपने कौन सा चूज कर रखा है filter type, उसके according यहाप आपको parameter दिखाई देंगे, for example, अगर जैसे मैं जाता हूँ scream पे, तो आपको यहाँ पे cutoff frequency, फिर scream frequency और resonance, यह आपके पास control होते हैं, लेकिन अगर resonance होता है, तो यह आपके पास में basic filter type option होते है, सबसे पहले तो आपको oscillator को define करना होता है, कि कौन से filter में जाएगा, filter one में या किस में, ठीक है, उसके बाद में आपके पास यहाँ पे option है, कि आपको कैसे input आ रहा है, वो filter में बेजना है, जैसे यहाँ पे option है, SER, फिर PR, तो य यह क्या करता है, पहले जाता है filter one में, और फिर जाता है filter two में, तो series होती है, filter one and then filter two, अगर आप इसको करते है parallel, तो half जो आपका input हो जाता है filter one में, half जाता है filter two में, और एक तरह से फिर जाता है वो आपका master में जाता ही volume, फिर आपके effects वगेरा process होते हैं, तो आप यहाँ स जैसे आप चाहें तो filter या तो 100% apply कर सकते हैं या फिर इसका कुछ amount जो set कर सकते हैं जैसे अगर आप इसको बिल्कुल नीचे कर देंगे तो filter apply ही नहीं होगा इसके बाद में आपका है mix 1 and mix 2 तो ये एक तरह से इन दोनों का filter का mix है जैसे आपको कितना रखना है अभी 100% रखेंगे तो filter 2 जो है वो काम ही नहीं करेगा ठीक है और अगर इमें से mix 2 कर दो तो ये काम करेगा और इसको मेरे को on करना पड़ेगा और इसको अगर मैं बीच पर रखता हूँ तो दोनों काम करेंगे इस तरह से तो depending कि आप किस तरह के effect करना चाहते हैं वह आप create कर सकते हैं उसके बाद में आपका है amplitude तो ये तरह से volume से related है जैसे सबसे पहले आपकी master volume फिर आपका panning और आप किसी भी parameter को reset करना चाहते हैं उस पर double click करेंगे तो reset हो जाएगा और इसके बाद में आपका modulate ये जो है envelope के बारे में बताऊंगा तो मैं इस 4 का मतलब भी बताऊंगा पर अभी के लिए आप इसे छोड़ सकते हैं इसके बाद में हम बात करते हैं effects के तो आपके पास इसमें कुछ simple effects होते हैं for example reverb ठीक है आपके पास में 2 effects panel है इस तरह से इनको off करना चाहिए off भी कर सकते हैं on कर सकते हैं तो यहाँ पे आपके पास में कुछ effects हैं जैसे यह आपका है जैसे chorus mono और इस first में है कुछ एक जैसे आपका यह कुछ एक जो है वहाँ पे available नहीं है जैसे आपका classic tube है तो यह distortion है कुछ एक यहाँ पे available नहीं है आपके वह effects जो है तो आपके पहले ही available होते हैं इसके बाद में आपके पास यहाँ पे EQ का option है तो इसमें भी आपका built-in EQ है बाकि आप चाहे तो parameter के help से भी कर सकते हैं तो यहाँ का EQ है थोड़ा different है जैसे low shelf है आप एक specific frequency को boost कर सकते हैं फिर high shelf अब यहाँ से मैं आपको बताता हूं insert के बारे में तो एक तरह से insert आपके extra effects हैं जो आप चाहे तो पहले या बाद में भी apply कर सकते हैं for example जैसे आपको मान लीजे यहाँ पर आप देखे routing में आपको यहाँ पर insert दिख रहे होगा INS1, INS2, INS1 यहाँ पर अलग लग जगह पर लिखे हुए तो आपको जैसे यहाँ पर effect लगाना है तो आप इस पर click करेंगे यह white हो गया मतलब यह on हो गया यहाँ पर effect apply होगा यह effect लगा सकते हैं आपको अगर इसी position change करते हैं आपको simply click करना है यहाँ पर और फिर यह filter के बाद process होगा और इसी तरह से आपके पास insert to है यहाँ पर different effect लगा सकते हैं तो depending हो कि आपने कहाँ पर routing के अंदर position की set करकी है जैसे insert one अगर यहाँ पर है यहाँ पर है यहाँ पर है यहाँ जैसे यहाँ पर भी है filter के just what but effect से पहले इस तरह से तो आप चाहें तो इनकी position जो है change कर सकते हैं और आपके पास में दो insert option होते हैं इसके बाद में जो हमारे पास बचता है वो यह bypass था यह मैं आपको बता दूँ तो मान लीजे आपको जैसे osculator 3 है for example जैसे मैं पहले यहाँ पर effect लगाता हूँ reverb और एक low pass filter ठीक है आप जैसे मान लीजे मान ने osculator 2 on किया और यहाँ पर म ठीक है अब यह भी जो है आपका इस filter में जा रहा है अगर आपको चाहते हैं कि इस वाले को आप bypass करवाना चाहते हैं तो आप यहाँ bypass से करवा सकते हैं सबसे पहले आपको चूज करना पड़ेगा कौन सा osculator आपको bypass करवाना है जैसे B ठीक है यह B वाला अब इसको आप ज करवाना ही यहां से चूज़ करना पड़ता है for example आप FX1 अप्लाई करना चाहते हैं तो आप यह रिवब वाला effect इस पर अप्लाई करवा सकते हैं और आप चाहें तो FX2 पर डार्ट भेज सकते हैं इसे बिना रिवब के और आपको वह effect भी नहीं लगाना डार्ट की स्रिफ EQ तो आप इस तरह से इसको bypass भी करवा सकते हैं इस तरह से अभी के लिए जैसे ठीक है यह इस तरह से सेट कर सकते हैं अभी यह तो आपको bypass अब बात करते हैं different tabs के बारे में तो सबसे पहले मैं आपको global बता दूँ क्योंकि इसका ज्यादा यूज नहीं होता सबसे पहले आप आपको आपको reset कर देगा सब कुछ फिर आपको global tune है global pitch और इसके बाद में आपके पास preset PPM तो अगर आप जैसे LFO वगेरा में वोबल टाइप से create कर रहे हो तो अगर speed वगेर आपको project से match ना कर रही हो तो आप यहां से इसका tempo वो set कर सकते हैं फिर आपका reset और exit वगेरा है तो basically इसकी patch की quality है वो related आपके पास options नहीं होते हैं जैसे आप randomize पे click कर सकते हैं क्या क्या आपको randomize करना है उसके click करके तो यह different एक new sign create कर देगा तो इस तरह से है बाकी जो यहां पर main जो काम आने लाएक option है वो यह global quality है एक तरह से आप जो sound create कर रहे हैं उसके quality आपको इसे ultra या high पर रखना पड़ता है ताकि आप best quality निकले बड़ अगर आपका system hang कर रहा है तो आप इसको eco पर रख सकते हैं और लेकिन जब आप इसको render करें song को finally तो इसको ultra पर कर दीजिए तो वैसे जाला सही रहेगा कि आप passive को खोल के ultra करेंगे पर अगर आपका hang कर रहा है तो आप इसको eco पर भी set कर सकते हैं तो कुछ एक preset होती है जो आपके hang करती हैं चलिए बात करते हैं भी सबसे पहले मैं आपको बता हूं osculator तो यहाँ पर आपके पास different osculator selected option होते हैं जैसे सबसे पहले है यह glide option तो आखिर यह क्या है तो इसके लिए मेरे को सबसे पहले जाना पड़ेगा voicing में जिससे मानली जी मैं दो note play करता हूं और आपको वहाँ पे slide करवाना है जैसे हमारा portamento type से effect होता है वो तो उसके लिए पहले मेरे को voicing में जाना पड़ेगा और यहां से यह monophone को on करना पड़ेगा अगर देखेंगे sound सुनेंगे तो इस तरह से हैं अगर मैं time को बढ़ाता हूं तो आप देख सकते हैं वो glide type का effect create होता है अगर मैं और बढ़ा दूँ से तो यह आपका glide का effect होता है यह मतलब मैं आपको जाले तर वो option बता रहा हूं जो आपके arealy में काम आएंगे फिर आपके पास यह pitch band है तो actual में यह क्या है कि जैसे आपका MIDI keyboard होता है उसमें आपके पास एक pitch band की knob होती है वो कितना band कर सकती है वो आप यहां से set करते हैं तो अभी तो हम आपको दिखा नहीं पाऊंगा क्योंकि MIDI keyboard में पास है नहीं लेकिन अगर आपके पास में हो तो आप यहां से set कर सकते हैं कि वो कितनी pitch की band को जो है मालब pitch को कितना change कर लेगा फिर oscillator phases है तो जैसे मान लीजे यहां पर square 101 है यहां पर square 101 मैं एक और apply करी तो एक तरह से दोनो oscillator जो है वो on है ठीक है अब मेरे को मालने चाहिए अगर दूसरे oscillator का phase अगर change करना है तो मैं यहां से कर सकता हूँ पर example मैं इसको जैसे on करता हूँ फेस का phase जैसे change करूँ तो एक तरह से 160 degree पे दोनो एक तरह से cancel ही हो रही होती है तो यह आप इस तरह से और osculator 3 का on करके इसको भी change कर सकते हैं उस तरह आप modulation as osculator का phase है उसको भी यहां से change कर सकते हैं तो यह आपका यह हुआ है इसके बाद में आपके पास vibrato है तो एक तरह से जो पीछ में variation होता है वो यहां से set कर सकते हैं सबसे पहले depth कि आपको कितना ज्यादा pitch change करनी है और इसकी rate कितनी जल्दी जल्दी अब सबसे पहले में यहां पर थोड़ा reverb लगा देता हूं कब से कम sound अच्छे लगे अब यहां पर आपके पास एक internal envelope है तो यह क्या है यह सेम इनी तरह envelope की तरह है बट यहां पर यह अविलेबल है यह एक तरह से इन parameters को control करने के काम में आता है मैं आपको और अच्छे से बताऊंगा एक envelope का है मैं लग से वीडियो करूँगा बट एक तरह से मानलेजे आपको rate मानलेजे increase करनी हो दीरे दीरे time के साथ इस तरह से तो आप यहां से कर सकते हैं इसको drag करेंगे यहां पर लेके आएंगे सबसे पहले initial value हम इसकी 0 रखेंगे और फिस AD पर click करके इसको drag करेंगे इस तरह से और यह जो इसका जिससे मैं decay time बढ़ा देता हूँ ताकि यह straight रहके रहे और फिर depth भी इस तरह से आपको कभी भी modulation envelope हटाना आप simply right click करके उस पर off पर click कर देंगे तो बहट जाएगा अब चलिए बात करते हैं यहां पर यह तो हुआ अब बात करते हैं ktr oscillator की ktr का मतलब होता है key track तो इसका मतलब क्या है कि जैसे आप जो piano पे आपकी buttons होते हैं जैसे आप यहापे की आप देख रहे होंगे हर एक key oscillator की different pitch को target करती है तो उसी तरह से आपके note आते हैं जैसे इस तरह से लेकिन अगर आप इसको आप इसको change मत कीजिए आप चाहते हैं कि different note अलग pitch को अगर target करें तो आप basically जो है linear पर रखी यह best रढ़ेगा फिर आपका है key track filtering तो एक तरह से जैसे आप को filter apply करते हैं ठीक है तो जैसे होता क्या है कि जैसे अगर आप जैसे low note play करते हैं तो उस note के corresponding जो frequency होनी चाहिए जैसे parameter के क्या करते हैं कि जैसे 400 Hz से उपर उपर की frequency हटा दी वो low pass हो गया लेकिन key tracking में क्या होता है इस से oscillator में इस से filtering में कि जैसे अगर higher note है तो उसमें यह filter है यह parameter के क्यों या फिर आपके जो FLCD के filter से different है बाकि आप एक तरह से ऐसे मानके चलिए कि lower note पर यह कुछ इस तरह से रहता है और higher note पर कुछ इस तरह से रहता है तो आप इसको बस देख नहीं पाते बाकि यह इस तरह से काम करते है आप चाहें तो इसको off कर सकते है इ देइम फ्रिक्वेंसी आमे वेस्षया करती रहेगी अ है ठीक है तो इस तरह से बाकि आप इसको 1st पर सेट कर सकते हैं इस तरह से बाकी और इस तरह करते हैं किससरे की sound create करना चाहते हैं फिर आपका voicing है तो यह जैसे sound produce करता है उसमें कितनी सारे sound create करनी हो शबसे पर जैसे आपका unisono है तो अभी जैसे एक ही आपकी voice create होती है आप ऐसे voice का mount यहा पर देख सकते हैं file के just under इसको जैसे mount बढ़ाता हूं 3 तो एक तरह से आपकी 3 जो oscillator 1 है 3 wave एक तरह से create कर रहा है और आप इसको बढ़ा सकते हैं जैसे 16 तक तो एक बार मैं इसको reset करता हूं और इसके बाद में आप क्या है इन जो आपकी 3 waveform निकले हैं इनकी आपस में pitch को differentiate कर सकते हैं यहां से हर एक के आपको pitch अगर अलग करनी हो तो इस तरह से हम detuned जो saw है वो create कर सकते हैं और आप इसको अगर ज्यादा बढ़ाना चाहें तो यहां पर amount है कि zero से लेकर एक के बीच पर pitch चेंज होगी और अगर इसको बढ़ा दें for example मैं इसको कर दूँ 11 या इस तरह से 12 तो maximum जो है 12 जो tone है semitone उसके अंडर जो आपका pitch है वो change हो रही है अगर मैं इसको बढ़ा हूँ तो आप इस तरह से जो sound है वो create कर सकते हैं और इसके लाओ आपके पास यह option है जैसे centered और chord तो एक तरह से जो आपकी जो main note जो आप play कर रहे हैं वो इस 12 और 0 के middle में रहेगा और chord का मतलब है कि आप जो note प्ले कर रहे हैं वो आपका pitch रहेगी तो जालत तर यह जालत difference आपको सुनाई नहीं देगा इसको आपके ज़्यादा change ना करिए क्योंकि बीच में weird sound आती है यह तो आपका unison spread था यह तो pitch हमने spread की आप इन 6 voices की wave table position जो है वो भी change कर सकते हैं यहां से depends कि आप कहां पर इसको set करें जैसे मैंने यहां पर set किया तो यह randomly इदर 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 position होगी इन 6 voices की तो जैसे कोई आपका ऐसा है जिसमें कुछ ज़्यादा आपकी wave table change होती है जैसे मैं इसको पहले zero करता हूँ ठीक है तो माल लिजे एक wave आपकी यहां आती है को एक यहां आती है तो इस तरह से यह होता है यहां पर अगर मैं इसको on करूं इस तरह से फिर आपके पास यह pan position है तो यह जो आपकी different unison waveform है इनकी pan की एक तरह से आपकी change होती है कि कुछ left right कुछ left right तरह से इस तरह से तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जैसे मेरे पास में कुछ option है polyphone, monophone, monorotate तो सबसे पहले जैसे polyphone pitch play होती है ठीक है polyphone में जैसे आपका note अलग-अलग play होते है जैसे अगर मैं play करूं अगर मैं monophone को on करूं तो एक तरह से portamento effect आता है और वही कि आप इसका time यहां से set कर सकते हैं अब यह आपका monorotate है थोड़ा तो आप difference सुन सकते हैं और यह monophone इसके बाद में आपका triggering option है जैसे always है तो जैसे मैं एक lower note play करता हूं और फिर higher play करूं तो आपका जो पहले वाला note जो play हुआ थो वहां से जाता है जैसे मैं time को बढ़ाता हूं फिर आप इसका obviously सुन पाएंगे जैसे higher note play किया अगर lower play करूं तो higher से low जाएगा ठीक है अब आप इसको अगर legato पे on करें तो यह हमेशा उसी note पे रहेगा इस तरह से लेकिन जो आपस में जो pitch band है वह हमेशा काम करेगी और मैं time को थोड़ा कम करता हूं ठीक है और फिर आपके यह legato try लिए trailer जो भी option है तो यह लगवग similar है आप चाहें तो mainly आप always the legato को जो यूज कर सकते है depending आप किस तरह का sound create करना चाहते है ठीक है तो आप इससे experiment कर सकते है फिर यह routing है तो मैं आप कोई बताई दिया यह एक तरह से show करती है कौन से change कहां जा रही है उसके उपर और यहां से आप जो यह insert की position है जो आपकी bypass की position है या फिर आपके जो feedback की position है वो आप decide कर सकते है तो यह काफी काम आती है फिर आपके पास macro control है तो एक तरह से आपके पास जो media keyword है उसमें different आपके पास यह चीज़े होती है जैसे buttons होते है different knobs वगरा होती है तो आप उनको control करना चाहें तो आप यहां से कर सकते हैं वाट हम जैसे अगर normal computer system पर काम कर रहे हैं तो इनकी कोई ज़रुत नहीं होती अब जो main चीज है massive की यह जो envelops है इनके उपर बात करते हैं एक तरह से जो इसका heart है तो आप क्या है आपको जहां पर भी बॉक्स दिखाई दिए रही हूँ हम उन properties को modulate करवा सकते हैं इन envelops के help से तो यह तरह से modulate मतलब उनकी value है आप उनको time के साथ change कर रहा सकते है for example जैसे इसका amplitude है इस तरह से आपको यह modulate करवाना है इसको change करवाना है time के साथ तो आप करवा सकते हैं आप उसको करवा सकते हैं envelope की help से जैसे इस तरह से आपका graph होता है या attack time फिर आपका delay sustain और फिर release time इस तरह से या फिर आपके पास LFO होते है law of frequency modulator तो इस तरह से जो wave है उसकी तरह से volume change करते हैं या जैसे ओपर निचे ओपर निचे या फिर आपके पास इसमें एक performer होता है आप यहां से change कर सकते जैसे performer तो इक तरह से यहां पर जो graph है इस तरह से आपकी value change होंगी और इसके बाद आपके पास एक stepper होता है तो simple volume जादा कम जादा कम जादा कम जादा कम इस तरह से तो आप यह different type के modulator है इनको यूज कर सकते है by default यहां पर क्या होता है जो envelope है आपका वहां पर 4th number के envelope है वो apply हुआ हुआ होता है ठीक है यह वाला और इसको आपको हटाना है तो आप simply right click करके off पर क्लिक करके इसको हटा सकते हैं मैं आपको simple plug type से sound create करके बताता हूँ क्योंकि वह सबसे आसान है जैसे मान लीजे मेरको envelope जो है volume बढ़ानी है ठीक है इसकी मदब से तो कैसे करूँगा अब इसके इस जो आप देख सकते है आप देख सकते है अप देख सकते है इसको ड्रैक करूँगा और इसको यहां पर लेकर जाऊंगा और छोड़ दूगा तो आप देख सकते हैं यह एक number लिखा हुआ रहा है इसके बाद मैं आपको सबसे पहले इसके इनिशिल value सेट करनी पड़ती है कि कहां से start हो ठीक है और इसके बाद मैं इस पर एक number पर click करके drag करूँगा और मुझे कितनी value तक change करनी हो वह यहां पर होगा अब यहां से modulate करवा सकता हूँ जैसे सबसे पहले मैं attack time को कम कर दूँ और फिर जैसे मैं level को कम करूँगा तो यह level ज्यादा नहीं जाएगा और जैसे मैं decay को कम करता हूँ level final को भी कम और फिर आपका release time है इस तरह से और यही same हम एक low pass पर भी apply करेंगे और यह तरह से फिर आपके पास यहां पर यह velocity volume का option है आप इसको भी choose कर सकते हैं और अगर आपकी track feature को अन करना चाहें तो वह भी कर सकते हैं तो आप इस तरह से modulate करवा सकते हैं और different parameters जिनको भी आपको modulate करवाना हो और हटाना हो simply right click करके off पर click करेंगे जैसे इसको में off कर देता हूं आपको मानली जिस तरह से verbal create करना है तो आप simply जैसे जफो की help से आसानी से कर सकते हैं सब सब इसको apply करते हैं और यहां से आप क्या है तरह से इसमें plus या minus value set करते हैं इधर से इधर कितनी जाएगी है आप यहां से सब सब बहले rate कितनी fast हो गई है और amplitude कितना ज्यादा हो गई है आप इसकी position भी change कर सकते हैं इस पर click करके आप different type के curve लोड कर सकते हैं जैसे आप अगर इस तरह से करें या फिर इस तरह से या फिर इस तरह से और आपके पास में काफी अच्छा option है आप चाहें तो जैसे दूसरा envelope जो है उसको on करके यहां पर different envelope लेके लिए आप सकते हैं और इनको आपसे mix करवा सकते हैं इस तरह से आपके पास performer होता है आप इसको भी on कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं इस तरह से यह change हो रही है आपके पास में क्या है आप जैसे load curve पर click करेंगे तो आपके पास different type कर्व है तो आप जैसे इस पर click करें और यहां पर drag करें नीचे से तो आप इसको भी on कर सकते हैं और जैसे मैं इसको apply करता हूं सब जगे इसको तुबार click करके और इसको भी apply करो या फिर इस तरह से या फिर इस तरह से ठीक है तो आप इस तरह से आप performer को चूज करते हैं या फिर step पर के help से simple steps करीट कर सकते हैं तो या simple step है एक तरह से कितनी modulate होगी ठीक है तो या आपके modulator है जैसे अभी इसका हम simple इस पर रखते है और जैसे इस पर अगर हम classic tube effect लगाए ड्रीक अभी लगाए जैसे इस अभी आप में दूसरे इस पर अग्सांपर फ्रोजन और यह से इस पर प्लाय करूँ इसके रेजोनेंस पर तो यह जादा हो रहा है और यह पर जादा है और अगर मैं जासे इसको ओन करूँ तो आप देख सकते हैं और अगर मैं 30 loss के लेटर भी आण करूँ तो मैं यह पर कोई डिफरेंट ऐसे ही रेंडमली कोई भी चूज कर रहा हूं और हम चाहिए तो इसकी जो यह विफ टेबल पोजिशन न उसका भी मॉजुलेट करवा सकते हैं जैसे इसकी वी और मैं नियू साउंड पर क्लिक करता हूं तो आप इस तरह से जो है डिफरेंट टाइप के साउंड पर क्रेट कर सकते हैं और एक चीज मैं आपको बता दूँ कि पूरी तरह से डिपैंड करता है कि आपको किस तरह की साउंड चाहिए अगर आपको प्लक टाइप की साउंड क्रेट करनी है तो उसका प्रॉसस अलग होता है बट जैसे आपको different अगर sound create करनी है उनका process अलग होता है तो उसके लिए जो है मैं video series अलग से करूँगा sound designing के जिसमें हम बात करेंगे जैसे codes जैसे sorry pad sound कैसे create करनी है ठीक है और वैसे ही उसमें pluck sound कैसे create करनी है जो थोड़े piano type से sound होती ही वो कैसे create करनी है कैसे उनका process होता है उसके उपर अब ही जैसे आपको अगर यहाँ पर pad create करना होता तो यहाँ पर मैं इस तरह से create करता है जैसे यहाँ से saw one तो है ही यहाँ से थोड़ी detuned इसको कम ही करते है इस तरह से और अगर मैं इसके intensity थोड़ा कम कर दो उसपे कलोपा तो voice अभी कुछ जाद रहा है और इस वे जाद से मैफेक लगाँ पर इसमेंपल चॉरस और फिर एक समोल रिवर्प तो खेर इस वीडियो के देरे फिला लितने ही मैं आपको यही बता रहा था क्यासे इस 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 करते हैं और यहाँ पे एक चीज और रहा जाती है जैसे आपके पास view का option है सबसे पहले सिंथ का option है जहाँ पर आप यह सिंथ parameter देख सकते हैं फिर attributes आप जिससे preset बनाते हैं तो इस पर author company का नाम वगएरा set कर सकते है साउंड जो भी create करते हैं और फिर आपके पास ब्राउजर का option होता है तो आप यहां से जो है एक तरह से presets जो है आप access कर सकते हैं जैसे यहां पे selected है इस तरह से तो यह जो presets है रहा है यह आपकी कर सकते हैं तो आपके पास अगर प्रिसेट हो तो आप इसको यहां पर सीव कर सकते हैं इसके लागर आपके पास मैं KST format में हो प्रिसेट तो आप यहां से import KSD sound पर भी क्लिक कर सकते हैं होता क्या है कि जो massive की preset है वो NMSV format के अंदर होती है और अगर आपके पास KST file में है तो आप इस तरह से उसको KST batch convert है उसके help से KSD to NSMV format में change कर सकते हैं तो यह आपके पास में कुछ इक option होते हैं तो यही था care क्या role वगरा होते हैं अगर आपको स्टिल कोई doubt या problem है तो आप मुझे comment section पूछ सकते हैं अगर आपको कोई suggestion यह सुझा हो है तो वो भी आप नीचे मुझे दे सकते हैं तो मैं आशा करता हूँ यह चीज आपको समझ में आई होंगी इसी तरह के और वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और एडवांस टुटोरियल के लिए और ज्यादा जानकरी के लिए आप मेरी website यानि medialearns.com पर भी जा सकते हैं तो इसी के स करके ऊख़ मेरे संभी आप मेरे सुटेण click, एटेचप़ और एवा चैनल लिए, हानकरी के लिए आपना भी एवांस टुटोरियल के लिए छॉप्पाराइब कोसित안 प्नॉध करहले, हाले.